नमस्कार दोस्तों, Competition Community के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। और Competition Community द्वारा संचालित की जा रही एमसीक्यू सीरीज में इंडियन ज्योग्राफी सब्जेक्ट पर बेस्ड एमसीक्यू लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। ये इंडियन ज्योग्राफी सब्जेक्ट पर बेस्ड एमसीक्यू का दूसरा पार्ट है। तो पहला पार्ट अगर आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो आप देख लें, वो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन कहता है, कावेरी नदी कौन से राज्यों से होकर गुजरती है? यहां पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। इन ऑप्शन पर जाने से पहले हम इस इमेज में कावेरी नदी के प्रवाह पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। कावेरी नदी का उद्गम कर्नाटक राज्य में होता है। ये ब्रह्मगिरी कर्नाटक में उद्गम होगा। मंड्या के पास दो द्वीप बनाया जाता है इस नदी के द्वारा, श्रीरंगपट्टनम और शिवम समुद्रम। और उसके बाद ये कावेरी नदी तमिलनाडु में एंटर कर जाती है धर्मापुरी के पास। इसके बाद जैसे ही एंटर ये करती है धर्मापुरी के पास, वहां पर मेत्तूर डैम बनाया गया है और उसी मेत्तूर डैम की वजह से एक जलाशय बना हुआ है जिसे स्टेनले जलाशय कहा जाता है। कावेरी नदी दक्षिण की ओर मुड़ती है और तिरुचिरापल्ली के पास से होते हुए ये तवांजूर के पास से दो भागों में बढ़ जाती है। एक उत्तर का भाग कोली डैम के नाम से बहता है और दूसरा दक्षिण वाला भाग कावेरी नदी से ही नाम से ही आगे बढ़ता है और ये फिर बंगाल की खाड़ी में जाकर ये नदी गिर जाती है। तो अगर इस नदी की हम बात करें कि इस नदी का प्रवाह किन राज्यों से है, तो कर्नाटक और तमिलनाडु मात्र है। लेकिन जब हम कावेरी नदी बेसिन की बात करते हैं तब उसमें केरल राज्य भी आता है और पुदुचेरी राज्य भी, सॉरी इंडियन टेरिटरी भी चला आता है। नदी बेसिन क्या होता है? एक मुख्य नदी होगी, एक मुख्य नदी की द्रोणी होगी, एक मेजर रिवर स्ट्रीम होगी और उसके बाद अलग-अलग दिशाओं से ट्रिब्यूटरीज, सहायक नदी आकर इस मुख्य द्रोणी में जुड़ जाएगी। तो ये मुख्य नदी जिन क्षेत्रों से गुजरती है, साथ ही साथ वो सारे क्षेत्र जहां से ये सहायक नदियां बहती हैं, इन सभी क्षेत्रों को एक साथ बेसिन कह दिया जाता है। तो कबानी नामक की एक नदी है जो केरल से निकलती है और कावेरी की सहायक नदी है। तो बेसिन के आधार पर अगर देखा जाए तो कावेरी नदी बेसिन विस्तारित है कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और यूनियन टेरिटरी ऑफ पुदुचेरी। अब इस क्वेश्चन पर अगर हम नजर डालें तो देखिए क्वेश्चन में स्पष्ट तौर पर पूछा है कावेरी नदी कौन-कौन से राज्य से होकर गुजरती है, बेसिन के बारे में नहीं पूछा गया है। तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का क्या होना चाहिए? सही उत्तर इस क्वेश्चन का होना चाहिए कर्नाटक और तमिलनाडु।
लेकिन बस ये दो राज्यों को समाहित किए हुए कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो हमें क्या करना होगा फिर? तो हमें सबसे उपयुक्त ऑप्शन को सही आंसर मानकर आगे बढ़ना होगा। देखिए, जब भी आप एमसीक्यू सॉल्व करते हैं तो ये चीज ध्यान में रखें कि आपका उद्देश्य ये होना चाहिए कि जो सही उत्तर है उसे आप चुनें, लेकिन अगर ऑप्शन में कोई भी सही उत्तर आपको नहीं लगता तो उस ऑप्शन को आप सही मानेंगे जो सबसे सही के करीब है, सबसे उपयुक्त ऑप्शन जो आपको दिख रहा है। तो इस तर्ज पर इस ऑप्शन में सबसे उपयुक्त जो दिखता है वह है ऑप्शन बी, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। तो इस प्रकार से इस पहले क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रायद्वीपीय भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली नदियों का उत्तर दक्षिण का सही क्रम क्या है? स्वर्णरेखा नदी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी और वैगई। चलिए एक काम करते हैं, इस इमेज पर ही हम चले आते हैं। ये जो ब्लू कलर का आप एरिया देख रहे हैं, ये स्वर्ण रेखा, सुवर्ण रेखा या स्वर्ण रेखा नदी बेसिन है। स्वर्ण रेखा की अगर हम बात करें तो रांची के पठार में इसका उद्गम होता है। इस नदी के तट पर ही झारखंड का जमशेदपुर शहर है, जो कि एक इंडस्ट्रियल एरिया है। ये नदी स्वर्ण रेखा नदी ही पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के बीच में सीमा भी बनाती है और उड़ीसा में यह स्वर्ण रेखा नदी बंगाल की खाड़ी से जाकर मिल जाती है। तो एक रिवीजन भी हो गया तो स्वर्ण रेखा नदी के बारे में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और फिर उसके बाद ब्राह्मणी नदी है, महानदी। महानदी की जानकारी मैं आप लोगों को दूं ये सही नहीं होगा। आप इंडियन ज्योग्राफी के परिप्रेक्ष्य से कहीं ज्यादा पैमाने आप महानदी के छू लेते हैं जब आप सीजीजीएस पढ़ते हैं तब। चलिए गोदावरी नदी, तो गोदावरी नदी का उद्गम कहां पर होगा? महाराष्ट्र में होगा। महाराष्ट्र में कहां? नासिक डिस्ट्रिक्ट में। नासिक डिस्ट्रिक्ट में इसका उद्गम होने के बाद ये पूर्व दिशा में नदी बहेगी और उसके बाद यह तेलंगाना में प्रवेश करेगी आदिलाबाद के पास, और फिर ये तेलंगाना और महाराष्ट्र के बीच में सीमा बनाते हुए आंध्र प्रदेश में चले जाएगी और फिर अंत में ये बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाएगी। क्लियर है? कृष्णा नदी की कहानी, तो ये सारे चीजों को पहले यहां पर से हटा देते हैं तो हमारे पास स्पेस हो जाएगा। चलिए कृष्णा नदी, तो कृष्णा नदी का उद्गम कहां पर होगा? तो महाबलेश्वर महाराष्ट्र में।
क्लियर है? महाराष्ट्र के सांगली नामक स्थान से यह कर्नाटक में प्रवेश करेगी। कर्नाटक के बीच से, मध्य भाग से, सेंट्रल पार्ट से यह बहते हुए तेलंगाना में प्रवेश कर जाएगी और उसके बाद यह भी तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बीच में सीमा बनाएगी और आंध्र प्रदेश में ये बंगाल की खाड़ी में मिल जाएगी। क्लियर है? उसके बाद पेन्नार नदी, इसका उद्गम कर्नाटक के बाबा बुदान पहाड़ी में होगा और इसका मुख्य जो प्रवाह होगा वह आंध्र प्रदेश में होगा। फिर उसके बाद कावेरी नदी, इस पर हमने अभी बात कर ली है। और अंत में है वैगई नदी। वैगई नदी वरुषनद पहाड़ी तमिलनाडु से उद्गमित होगी और तमिलनाडु में बहते हुए ही बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाएगी। तो ये सारा एक क्विक रिवीजन भी था। अब हम सही उत्तर की खोज पर चलते हैं। सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, स्वर्णरेखा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी और वैगई। चलिए अब हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ध्यान रखिएगा, नॉट करेक्टली मैच्ड ऐसा पूछा जा रहा है। तो शिवम समुद्रम कावेरी, ये अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया आपको कि मांड्या डिस्ट्रिक्ट में दो द्वीप का निर्माण करेगी ये कावेरी नदी, एक शिव समुद्रम है और एक है श्रीरंगपट्टनम। तो यही शिवम समुद्रम क्षेत्र में ही कावेरी नदी द्वारा एक जलप्रपात का निर्माण किया जाता है जो कि है शिव समुद्रम जलप्रपात। चुलिया जलप्रपात, जी हाँ, ये चंबल नदी पर ही है और ये राजस्थान में पड़ेगा। ठीक है। जॉग जलप्रपात ये कहां पर है? तो ये शरावती नदी पर है। शरावती नदी शिमोगा डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक में बहती है। और धुआंधार यह जबलपुर पर है ये जलप्रपात और ये नर्मदा नदी द्वारा बनाया जाता है। तो सुमेलित कौन सा नहीं है? जॉग जलप्रपात ये शरावती नदी पर बनाया जा, के द्वारा बनाया जाता है, ये कृष्णा नदी के द्वारा नहीं बनाया जाता। चलिए चौथा, निम्न में से कौन सही सुमेलित है? ये दो कॉलम है, एक तरफ झील है और एक तरफ वो राज्य है जहां पर ये झील स्थित है। चलिए सबसे पहले लोनार की बात करते हैं। तो लोनार स्थित है महाराष्ट्र में।
ठीक है, ये एक क्रेटर लेक है। ज्वालामुखी विस्फोट की वजह से जो सबसे ऊपरी मुहाना होता है उसका जो आकार है कुछ इस प्रकार से ऐसा आकार बनेगा। तो ये जो आकार होता है इसे ही क्रेटर कहा जाता है। और इसी क्रेटर में जब जल आकर एकत्रित हो जाए तो वह झील का रूप धारण कर लेगा। जिस प्र-, और यही लोनार झील इसी प्रकार के प्रक्रिया द्वारा निर्मित झील का उदाहरण है। चलिए, नक्की ये गुजरात में नहीं है बल्कि यह राजस्थान में है। कोलेरू, जी बिल्कुल, कोलेरू कहाँ पर है? तो यह आंध्र प्रदेश में है और ये एक फ्रेश वाटर लेक है। ठीक है, मीठे पानी का झील है। उसके बाद आता है पुलिकट। तो पुलिकट केरल में नहीं है, ये भी आंध्र प्रदेश में ही है, आंध्र प्रदेश में स्थित है ये भी पुलिकट लेक। यहीं पर सतीश धवन स्पेस सेंटर है और ये एक प्रकार का लगून लेक है, लगून लेक। पिछले कुछ वीडियो में कुछ छात्रों ने ऐसा मांग किया था कि सर इंग्लिश में भी क्वेश्चन को आप दोहराएँ, तो अब वो एक संतुलन बनाने का मैं प्रयास कर रहा हूँ कि हिंदी में क्वेश्चन है और इंग्लिश में कंटेंट को बोर्ड यहाँ पर स्क्रीन पर लिख रहा हूँ ताकि दोनों ही माध्यम के छात्रों को मदद मिल सके। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच। दो कथ-, यहाँ पर कथन दिए हुए हैं, एक दावा है और एक कारण है। दावा यह कहता है कि भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून की तरह है। अंग्रेजी माध्यम के छात्रों के लिए इंडियन क्लाइमेट किस तरह की क्लाइमेट है? ट्रॉपिकल मानसून टाइप का क्लाइमेट है। चलिए उसके पीछे कारण क्या कहता है? ट्रॉपिकल मानसून क्लाइमेट के पीछे का कारण यह है कि यह उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीच में, अर्थात ट्रॉपिकल लैटिट्यूड्स, ट्रॉपिकल लैटिट्यूड्स के रीजन पर इंडिया लोकेटेड है, इसलिए ट्रॉपिकल मानसून क्लाइमेट है। ये दो कथन दिए गए हैं। तो इसका जो उत्तर है, पहले मैं उत्तर ही बता देता हूं, उसके बाद इसको एक्सप्लेन कर दूंगा। इसका जो उत्तर है वह है ऑप्शन बी, ए सही है लेकिन आर गलत है। क्यों? क्योंकि अगर हम भारत की अवस्थिति की बात करें तो भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा गुजरती है, कर्क रेखा गुजरती है, और इस कारण से भारत का जो उत्तर का भाग होगा वह उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में अक्षांश में चलाएगा, सब ट्रॉपिकल रीजन में, और जो भारत का दक्षिण भाग होगा वह उष्णकटिबंधीय या ट्रॉपिकल रीजन पर होगा।
तो भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों पर नहीं है। भारत की जो अवस्थिति है ये दोनों क्षेत्रों पर है, उपोष्ण कटिबंध में भी और उष्ण कटिबंध में भी। लेकिन फिर भी भारत की जो जलवायु है यह उपोष्ण कटिबंधीय प्रभाव से दूर रहती है, उष्ण कटिबंधीय प्रभावों को भारत महसूस करता है। उसके पीछे कारण क्या है? उसके पीछे कारण है हिमालय की अवस्थिति, हिमालय का लोकेशन। हिमालय की वजह से जो उपोष्ण कटिबंधीय प्रभाव है, जो मिड लैटिट्यूड वाला जो प्रभाव है, जो इंपैक्ट है, सब ट्रॉपिकल रीजन वाला जो इंपैक्ट है, कौन सा इंपैक्ट? वहां से बहने वाली ठंडी पवनें, उन पवनों को हिमालय रोक देता है और भारत में प्रवेश करने नहीं देता। इसका मतलब यह है कि हिमालय की अवस्थिति की वजह से जो उपोष्ण कटिबंधीय प्रभाव है वह भारत में प्रवेश नहीं कर पाती। तो भारत का उत्तरी भाग उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में जरूर रहता है, लेकिन उपोष्ण कटिबंधीय प्रभाव भारत में हिमालय की वजह से नहीं पहुंच पाता और इस कारण से जो प्रभाव यहां पर विस्तृत होता है वह सब ट्रॉपिकल नहीं बल्कि ट्रॉपिकल टाइप का हो जाता है और इसलिए भारत की जो जलवायु है वह उष्णकटिबंधीय जलवायु कहलाती है, ट्रॉपिकल मानसून कहलाती है। तो ऑप्शन ए तो सही है, लेकिन उसको समझाने वाला जो कारण है ये कारण गलत है और इसलिए ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर मानसून की अवधि घटती जाती है, अर्थात जो सदर्न इंडिया होगा, दक्षिण भारत होगा, उसमें मानसून ज्यादा देर तक होगा और जो उत्तरी भारत होगा, नदर्न इंडिया होगा, वहां पर मानसून कम समय तक रहेगा। उत्तरी भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर, ईस्ट से वेस्ट की ओर घटते जाती है। अर्थात भारत का जो पूर्वी भाग है वहां पर ज्यादा बारिश होगा और जैसे जैसे हम पश्चिम की तरफ चलेंगे, वेस्टर्न साइड में जब हम इंडिया के जाते रहेंगे तो वर्षा की जो मात्रा है वो लगातार कम होते रहेगी, ऐसा ये कथन कहता है। चलिए देखते हैं दोनों में से कौन सा सही है, क्योंकि वही हमसे पूछा गया है। चलिए, दक्षिण भारत से उत्तरी भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है, समझते हैं। मान लेते हैं ये ऐसे इंडिया हमने बना दिया, ठीक है। दक्षिण पश्चिम मानसून आया तो सबसे पहले वो कहां पर होगा, सदर्न इंडिया में एंटर करेगा और उसके बाद 10-15 दिन बाद यह उत्तर भारत की ओर पहुंचेगा। क्लियर है? मान लेते हैं ये कब की कहानी है, ये जुलाई की कहानी है। जब मानसून लौटता है तो मानसून कैसे लौटेगा, अचानक से हवाएं पीछे नहीं हो जाएंगी। ये मान लेते हैं कि सितंबर के आसपास में मानसूनी पवनों का जो क्षेत्र होगा वो कुछ इस तरह से होगा, मतलब पीछे की ओर खसक गई। और जब दिसंबर का टाइम आएगा, दिसंबर का, तब यह भारत के दक्षिण में बहने लगेंगे और उत्तर पूर्वी पवनें भारत में चली आएंगी। एक प्रकार से ये मोटा-मोटा उदाहरण है। तो अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा समय तक जब मानसून आया और जब मानसून गया तो दक्षिण वाला जो भाग है वह मानसून के प्रभाव में है। इस वाले पार्ट पर अगर आप देखें यहां पर तो एंटर किया तो भी दक्षिण वाले पार्ट पर है, जब पीछे हट रहा था तो भी दक्षिण वाले भाग पर था, और सबसे अंतिम जो छोर हुआ जहां से मानसून पीछे हटा वह भी दक्षिण वाला भाग ही है। मतलब बहुत लंबी अवधि तक ये जो भारत का दक्षिण वाला भाग है, ये दक्षिण वाला भाग मानसून के प्रभाव में रहेगा। लेकिन अगर हम उत्तर वाले प्रभाव की बा-, उत्तर वाले क्षेत्र की अगर हम बात करें तो वह कम समय तक आपको ही, बस थोड़े से समय के लिए ही आपको दिखेगा कि मानसून के प्रभाव में है, और जब पीछे ये मानसूनी पवनें खसकेंगी तो उत्तरी क्षेत्र में मानसूनी प्रभाव हट जाएंगे। तो इससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि दक्षिण वाला जो भाग है, जो सदर्न पार्ट है, दक्षिण पार्ट है, इसमें जो मानसून की अवधि है ये ज्यादा समय तक रहेगी, और उत्तर वाला जो भाग है यहां पर जो मानसून की अवधि होगी वह कम समय के लिए होगी। तो दक्षिण से उत्तर की तरफ जब आप जाएंगे तो मानसून की अवधि घटती है। ये पहला स्टेटमेंट सही हो गया। दूसरा स्टेटमेंट, उत्तरी भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा। चलिए इसे हम समझ लेते हैं। चलिए देखते हैं, मान लेते हैं ये ऐसे भारत आपने बना लिया, ठीक है। चलिए, जब दक्षिण पश्चिम मानसून आता है तो ये दो भागों में विभाजित होता है, एक अरब सागर की शाखा और एक बंगाल की खाड़ी की शाखा, इस प्रकार से, ठीक है। इस अरब सागर की शाखा की अगर हम बात करें तो दक्षिण वाले पार्ट में यह प्रायद्वीपीय भारत में एंटर नहीं करता। क्यों? क्योंकि वेस्टर्न घाट इसे रोक देता है। जब अरब सागर मध्य भाग पर चलता है तो अरावली, विंध्यन और सतपुड़ा के मध्य गैप से यह प्रायद्वीपीय भारत में एंटर थोड़ा सा करता है और अरावली के पैरेलल होकर यह बह जाता है, जिस वजह से राजस्थान वाले क्षेत्र पर, इस क्षेत्र पर थार मरुस्थल का निर्माण होता है, ठीक है। लेकिन जब बंगाल की खाड़ी की शाखा की हम बात करते हैं तो यह अराकान योमा पर्वत श्रृंखला जो कि म्यांमार में स्थित है, इससे टकराकर भारत की ओर प्रवेश करेगा। ये जो शाखा है प्रवेश करेगी और फिर प्रायद्वीपीय भारत के बहुत बड़े भाग में ये वर्षा कराएगी। तो अगर हम देखें तो ये वाला जो पार्ट है, जो पूर्वी वाला पार्ट है, यहां पर अधिक वर्षा होगा क्योंकि समुद्र से इसकी दूरी काफी नजदीक है। तो मॉइस्चर कैरी करेंगे, आर्द्र ग्रहण करेंगे और लाकर तटों पर पूर्वी भाग पर बारिश करवा देंगे। लेकिन जैसे जैसे ये बंगाल की खाड़ी की शाखा पश्चिम की तरफ बहने लगेगी तो इनके पास आर्द्र की कमी हो जाएगी, मॉइस्चर की कमी हो जाएगी और धीरे धीरे वह कम बारिश करते हुए पश्चिम की ओर बढ़ेंगे।
तो पूर्व साइड में ज्यादा बारिश होगी और जैसे जैसे ये जो पवनें हैं पश्चिम की तरफ चलेंगी, पश्चिम की तरफ जाते समय इनमें मॉइस्चर की कमी हो जाएगी, जिसकी वजह से बारिश कम होगा। और अरब सागर की शाखा की वजह से तो बहुत बड़े क्षेत्र में तो बारिश नहीं होती, हिमालय वाले क्षेत्र में बारिश होती है। तो इस कारण से आपको क्या दिखेगा कि अगर आप वर्षा की मात्रा की बात करें, वर्षा की मात्रा की बात करें तो पूर्व से पश्चिम की ओर क्या होते रहेगी, घटती रहेगी। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही है। ठीक है, पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है, मानसून की अवधि भी घटती है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात, इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन ITCZ एक निम्न वायु दाब अर्थात लो प्रेशर बेल्ट वाला, लो प्रेशर वाला बेल्ट है। ये कहां पर स्थित है? पहला, व्यापारिक पवनें, इंग्लिश मीडियम वाले छात्रों के लिए ट्रेड विंड, और पछुआ पवनें हवाएं वेस्टर्लीज की पेटी के मध्य ये स्थित है। दूसरा क्या कहता है? पछुआ और ध्रुवीय हवाएं अर्थात पोलर ईस्टर्लीज की पेटी के मध्य है। तीसरा कहता है ध्रुवों के समीपवर्ती क्षेत्र में और भूमध्य रेखा पर, ऑप्शन डी कहता है। इस इमेज पर हम पहले चले आते हैं फिर समझेंगे। देखिए वैसे तो ये जो ITCZ है इसका कोई एक एग्जैक्ट लोकेशन नहीं होगा, ये ITCZ का एग्जैक्ट लोकेशन नहीं होगा। ITCZ को हिंदी में क्या कहते हैं? अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र। अर्थात ये जो आपका पार्ट दिख रहा है, ये पार्ट, ये है ITCZ। और इसे आप अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र क्यों कहते हैं? क्योंकि उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों से पवनें आएंगी उत्तरी गोलार्ध में और दक्षिणी गोलार्ध में और यहां पर आकर टकराएंगी। तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों से पवनें आकर यहां टकराती हैं, उनका अभिसरण होता है, इसलिए ये अभिसर, अभिसरण क्षेत्र बन जाते हैं, कहलाते हैं, जो कि एक लो प्रेशर वाला एरिया है। सामान्य तौर पर यह फिक्स तो होगा नहीं, क्यों? क्योंकि सूर्य की स्थिति के साथ में ये उत्तर और दक्षिण की ओर मतलब बढ़ता रहेगा। जब सूर्य उत्तरायण पर होगा, जून की स्थिति पर इस ITCZ का लोकेशन जो होगा वो कर्क रेखा के आसपास हो जाएगा, और दिसंबर के आसपास इस ITCZ का जो लोकेशन है वह मकर रेखा के आसपास हो जाएगा। ठीक है, तो ये ITCZ सूर्य के साथ साथ में, सूर्य की अवस्थिति के साथ साथ में बढ़ता रहता है। अगर एग्जैक्टली इसको, इसका डेफिनेशन हम कहें तो कहां पर यह स्थित होगा, तो ये पवनों के बीच में आप इसे कह सकते हैं। ठीक है, मैं इसे मिटा देता हूं तो आपको समझ में आएगा।
यह आईटीसीजेड स्थित होता है उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवने, नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड, और दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवने, साउथ ईस्ट ट्रेड विंड के मध्य यह आईटीसीजेड स्थित होता है। अब ऑप्शन में ऐसा कुछ दिया नहीं है तो सबसे उपयुक्त वाला आपको चुनना है, तो उपयुक्त क्या है? भूमध्य रेखा, क्योंकि इन सब में से उपयुक्त तो भूमध्य रेखा है। हाँ, भूमध्य रेखा के ऊपर हमेशा ये निम्न वायुदाब की पेटी नहीं होगी, लेकिन साल भर के एक बहुत बड़े अवधि में ये भूमध्य रेखा के इर्द गिर्द में ही रहेगी। और जैसा कि मैंने आपको कई बार कह दिया है कि आपको सबसे उपयुक्त ऑप्शन को सही ऑप्शन के तौर पर चुनना है, तो आप वही करिएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेल कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। दो सूची है, एक है जलवायु परिस्थिति और दूसरा है उनके पीछे, उन परिस्थितियों के निर्माण के पीछे के कारण पर आधारित। कोलकाता की अपेक्षा चेन्नई अधिक गर्म है। देखिए, अगर हम भारत की स्थिति देखें तो यहां पर अगर कोलकाता है तो यहां पर है चेन्नई, ठीक है। तो किसी भी क्षेत्र में जो गर्मी है या जो तापमान है वो डिपेंड करता है कि वो भूमध्य रेखा से कितना दूर है, इक्वेटर से कितना दूर है। वह स्थान जो इक्वेटर के ज्यादा समीप होगा वह अधिक गर्म होगा और वह स्थान जो इक्वेटर से दूर होगा वह कम गर्म होगा तुलनात्मक रूप से। जैसे जैसे हम ऊपरी अक्षांशों पर चढ़ते हैं तापमान घटते जाता है। भूमध्य रेखा इक्वेटर के पास तापमान अधिक होगा जो कि गिरता जाएगा जैसे जैसे हम अपर लैटिट्यूड में जाएंगे, जो कि बहुत ठंडे ताप, बहुत ठंडे में तब्दील हो जाएगा ध्रुव के पास में, पोल के पास में। क्लियर है? चलिए, एक तो कारण यह है तापमान का, दूसरा कारण है सागर से दूरी। अगर कोई स्थान सागर से बहुत दूर है तो वह भी गर्म होगा, क्योंकि सागर के समीप होने के कारण वहां की जो ग-, अ, जलवायु परिस्थिति है वो सागर से बहुत ज्यादा प्रभावित होती है। किस तरह से प्रभावित होगी? तो वहां पर ना बहुत ज्यादा गर्मी होगा ना बहुत ज्यादा ठंडी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन चेन्नई की अगर हम बात करें और कोलकाता की बात करें तो सागर से दूरी तो लगभग दोनों की एक जैसी ही है। तो इनके बीच में, इनके बीच में जो अंतर बन रहा है गर्माहट का वो क्या होगा? अक्षांश। क्लियर है? चलिए, लैटिट्यूड। समुद्र की दूरी देखकर कंफ्यूज नहीं होना। इसका जो होगा, कोलकाता की अपेक्षा चेन्नई अधिक गर्म हो जाना, इसका कारण है अक्षांशीय स्थिति। कई लोग समुद्र से दूरी टिक करके आते हैं, नहीं, समुद्र से दूरी लगभग सबकी एक जैसी ही है, चेन्नई की भी कोलकाता की भी। हिमालय में हिमपात यह तुंगता के कारण, अभी तुंगता क्या है? एल्टीट्यूड, हायर एल्टीट्यूड में है, ऊंचाई पर है, ऊंचाई में होने की वजह से वहां पर तापमान घटता है, तो वहां पर जो प्रेसिपिटेशन होगा, जो वर्षण होगा, वो हिम के रूप में होगा। और हिमालय में जो हिमपात है उसके पीछे का एग्जैक्ट कारण है उसकी ऊंचाई, ठीक है, लैटिट्यूड नहीं, क्योंकि हिमालय का जो विस्तार है यह मिड लैटिट्यूड पर है, लेकिन मिड लैटिट्यूड पर ज्यादा बर्फ वगैरह नहीं गिरते। ये कहानी कहाँ की है? बहुत ऊपरी अक्षांशीय स्थिति की कहानी है बर्फ गिरना। लेकिन हिमालय की जो अक्षांशीय स्थिति है वह मिड लैटिट्यूड में है, जहां पर बर्फ नहीं गिरता। फिर वहां पर बर्फ क्यों गिर रहा है? क्योंकि काफी ऊंचाई पर है। ऊंचाई पर होने की वजह से तापमान कम होगा और इस वजह से वहां पर हिमपात होगा। चलिए, पश्चिम बंगाल से पंजाब की ओर आते आते वर्षा कम हो जाती है। थोड़ी देर पहले अभी मैंने बताया कि पश्चिम बंगाल क्योंकि बंगाल की खाड़ी के समीप है, पूर्वी क्षेत्र पर है भारत के, समुद्र से समीप है, तो जो बंगाल की खाड़ी की शाखा होगी मानसून की, वह जब प्रवेश करेगी तो पश्चिम बंगाल में अधिक वर्षा कराएगी। लेकिन जैसे जैसे ये पश्चिम की तरफ जाएगी अर्थात पंजाब की तरफ बढ़ेगी तो वर्षा की मात्रा घटते जाएगी। तो इस जलवायु परिस्थिति के पीछे का जो एग्जैक्ट कारण है वो क्या है? समुद्र से दूरी। क्लियर है? सतलज गंगा मैदान में शीतकाल में कुछ वर्षा होती है, इसके पीछे कारण क्या है? पश्चिमी विक्षोभ, पश्चिम दाब आप इसे मान सकते हैं। ठीक है, याद रखिएगा शीत ऋतु में जो वर्षा होगी, जो पश्चिम सतलज गंगा मैदान है या फिर पश्चिम भारत, उत्तर पश्चिम भारत अर्थात पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, इस क्षेत्र में जो शीतकालीन वर्षा होती है वह पश्चिमी विक्षोभ की वजह से होती है। लेकिन तमिलनाडु में जो शीतकालीन वर्षा होती है वह उत्तर पूर्वी मानसून की वजह से होती है, इसे ही लौटता हुआ मानसून भी कहते हैं। तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, ए का फाइव, बी का टू, सी का फोर और डी का थ्री। चलिए बिल्कुल सही, आगे बढ़ते हैं। दक्षिणी ट्रैप की रेगड़ मिट्टियां काली होती हैं। रेगड़ को ही और क्या कहते हैं? रेगुर। जी बिल्कुल, उसमें ह्यूमस प्रचुर मात्रा में होता है। तो ये स्टेटमेंट गलत है। ह्यूमस अर्थात जैविक पदार्थ, तो जैविक पदार्थ अधिक नहीं बल्कि इसकी कमी होती है। इसमें प्रचुर मात्रा में क्या होंगे? तो लोहा, मैग्नीज, ये सब प्रचुर मात्रा में होंगे, जैविक पदार्थ नहीं। ठीक है, तो दक्कनी ट्रैप एक तरह से आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि इसका निर्माण कैसे हुआ है, तो ज्वालामुखी प्रक्रिया या फिर लावा के ठंडे होने से, शीतलीकरण से इस दक्षिणी ट्रैप का निर्माण हुआ है। और इसी लावा का जो चट्टानी उदाहरण है वह क्या है? बेसाल्ट। ठीक है, और इसी चट्टान का बेसाल्ट और ग्रेनाइट दोनों उदाहरण है। और इनका जब अपरदन हुआ, जब इनका अपरदन हुआ तो काली मृदा अस्तित्व में आई, जो कि बहुत उपयुक्त है किस लिए? कपास की खेती के लिए और गन्ने की खेती के लिए। ठीक है, चलिए, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? ए सही है लेकिन आर गलत है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। दुमटी या लोम, इसे दोमट भी कहते हैं। मिट्टी में मिट्टी का कौन सा कण मिलता है? बालू कण जिसे हम सैंडी सॉइल कहते हैं, चिकना कण जिसे हम क्ले सॉइल कहते हैं, पांशु जिसे गाद भी कहा जाता है और सिल्ट भी कहा जाता है। तो कौन से कण होते हैं? तो देखिए, कणों के आकार के आधार पर ये नाम पड़ा हुआ है अलग-अलग प्रकार के मृदाओं का। जब हम सैंडी सॉइल की हम बात करें, आकार के आधार पर इसे हम सजा देते हैं। जैसे कि जो सैंडी सॉइल है इसका आकार सबसे ज्यादा होगा, फिर गाद या सिल्ट का आकार होगा, और सबसे छोटे आकार वाली जो मृदा होगी वह होगी क्ले या चीका, चिकना। और जब कोई एक ऐसा मृदा जिसमें कुछ सैंडी, कुछ गाद और कुछ चिका भी हो, जैसे मान लेते हैं 40% सैंडी हो गया, 40% गाद हो गया, प्लस 20 से 30% चीका हो गया, तो ऐसे कॉम्पोजिशन वाले मिट्टी को क्या कह दिया जाता है? दोमट मृदा, जो कि सबसे उपजाऊ मृदा मानी जाती है। ठीक है, तो सही उत्तर ऑप्शन डी सभी प्रकार के कण। चलिए क्वेश्चन नंबर 11, मिट्टी में खारापन या क्षारीयता की समस्या का समाधान। देखिए, क्षारीय अर्थात बेसिक नेचर होना सॉइल का, क्षारीय होना, एक तरह से आप ये भी समझ सकते हैं आसान भाषा में नमक का जमाव होना किसी मृदा पर ये नमक के जमाव से वो मृदा की जो प्रवृत्ति होती है वो क्षारीय हो जाती है, बेसिक हो जाती है। और ये खासकर किन क्षेत्रों पर होगा इस प्रकार की समस्या, क्षारीय समस्या कहाँ पर होगा? तो ऐसे क्षेत्र जहाँ पर बहुत ज़्यादा सिंचाई की जाती है या फिर ऐसे स्थान जो शुष्क जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, इस प्रकार के स्थानों पर जो मृदा होगी वह क्षारीय प्रवृत्ति हो जाएगी, सतह पर नमक जम जाएंगे। और ऐसे मृदाओं को या ऐसे क्षेत्र को कह दिया जाता है, ऐसे क्षेत्र जहां पर ऐसी मृदा है जो कि क्षारीय प्रवृत्ति की है, उनका नाम दिया गया है जैसे रेह, ऊसर और कल्लर। खासकर कहां पर ये, तो भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्र की बात है। पंजाब मतलब दक्षिणी पंजाब, पूर्वी राजस्थान, उत्तरी पश्चिम मध्य प्रदेश, उन क्षेत्रों पर आपको ऐसी मृदा दिखेगी। तो इस क्षारीय समस्या को दूर करने के लिए, इससे निदान प्राप्त करने के लिए खेतों में जिप्सम डाला जाता है, जो कि कैल्शियम का सल्फेट है। ठीक है, केमिकल फॉर्मूला एग्जैक्ट है कि नहीं ये मैं थोड़ा सा क्लियर नहीं हूं, लेकिन कैल्शियम का सल्फेट ही जिप्सम कहलाता है। चलिए, निम्नलिखित में से मृदा अपरदन, सॉइल इरोजन की प्रक्रियाओं को सही क्रम, प्रक्रियाओं के सही क्रम को पहचानिए। सबसे पहले होता है आस्फाल अपरदन, फिर परत, परत को कह दिया जाता है शीट, रील को कह दिया जाता है रील, और अवनालिका को कह दिया जाता है गुल्ली रोशन। ठीक है, जब अच्छा इसका आंसर तो मैंने यहीं पर बता दिया, ऑप्शन 12 का ए। चलिए, जब बारिश की बूंदें पड़ेंगी और जो चट्टान है, जो मृदा है, वो जब टूटेंगे, उनके कण टूटेंगे, तो ये जो टूटने वाला कहानी है ये आस्फाल अपरदन कहलाएगा। ठीक है, फिर वे कण नदी के, सॉरी, वर्षा के पानी के साथ या नदी के पानी के साथ वो कण आगे की ओर बहेंगे। तो जब बहुत ही पतली परत बहती है तो उसे हम शीट इरोजन कहते हैं। मृदा की सबसे पत, बहुत पतली परत जब बहती है शीट इरोजन कहते हैं। जब थोड़ा सा मोटा परत नाली के रूप में, नालिका के तौर पर जब इरोजन होने लगेगा परत का, तो उसे रील इरोजन कहेंगे। और जब बहुत ही मोटी नाली के तौर पर इरोजन होगा तो उसे गली इरोजन कहेंगे। ठीक है, तो जो चंबल घाटी है, चंबल रिवर वाला, रिवर वैली, वहां पर ये अवनालिका अपरदन हुआ है। क्या हुआ है? गली इरोजन।
ठीक है, और इस क्षेत्र को बीहड़ कहा जाता है, जहां पर डाकू वगैरह रहा करते थे। ठीक है, चलिए, इंदिरा गांधी नहर जल प्राप्त करती है ब्यास नदी से, चिनाब से, कि रावी से, कि सतलज से, यह पूछा जा रहा है। देखिए, ब्यास नदी बहेगी, हिमाचल प्रदेश में इसमें पोंग डैम बनाया गया है। ठीक है, इधर से सतलज नदी बहते हुए आएगी और हिमाचल प्रदेश में और पंजाब में दोनों में संयुक्त रूप से भकरा नंगल डैम बनाया गया है। ठीक है, आगे चलकर पंजाब के हरिके नामक स्थान में ये दोनों नदी मिल जाएगी। कौन कौन सी? ब्यास नदी और सतलज नदी, ये दोनों मिल जाएंगी। और उसके बाद इस हरिके बैराज से एक नहर राजस्थान के लिए निकाला गया है, जिसे इंदिरा गांधी नहर कहते हैं। तो ये मुख्य रूप से किन, फिर उसके बाद अच्छा ये तो हरिके बैराज में ये जो कॉन्फ्लुएंस हुआ है ये फिर ऐसे आगे की ओर सतलज नदी बढ़ जाती है ब्यास नदी का जल ग्रहण किए हुए। तो नदी तो ब्यास और सतलज एक तथा चार। और अगर मान लेते हैं कि डैम पूछ ले कि कौन से डैम से ये इंदिरा गांधी नहर को जल पहुंचाया जाता है, तो पोंग डैम, फिर भकरा नंगल डैम, हरिके बैराज, ये सब इसके अंतर्गत चले आएंगे। ठीक है, चलिए, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, ये पूछा गया है। मिदनापुर कसावती नदी सही है। मेत्तूर डैम कावेरी पर अभी मैंने आपको बताया है। उकाई तापी नदी गुजरात में ये डैम बनाया गया है। तवा प्रोजेक्ट कृष्णा नदी पर नहीं बल्कि तवा नदी पर है। तो ये जो ऑप्शन है ये आपका सही आंसर होगा कि तवा प्रोजेक्ट और कृष्णा नदी एक दूसरे से सुमेलित नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो, नदी है एक तरफ और दूसरे तरफ है परियोजनाएं। तो शिवम समुद्रम ये तो कावेरी नदी पर है, तो एक का बा, तो देखिए एक का बा तो सभी में लिया गया है। ठीक है, टिहरी डैम तो भारत का सबसे ऊंचा डैम है टिहरी डैम, और ये कहाँ पर है? तो ये भिलंगना नदी और भगीरथी नदी के संगम पर है। टिहरी नामक स्थान है उत्तराखंड में, जहां पर भगीरथी नदी से भिलंगाना नदी आकर मिलती है, भिलंगाना या भिलंगना। और उसी संगम पर यह टिहरी बांध बनाया गया है जो कि भारत का सबसे ऊंचा बांध है। तो फोर का आ, तो ये आपका सही उत्तर आ गया। ठीक है, नागार्जुन सागर कहाँ पर है? तो कृष्णा नदी पर है। और जायकवाड़ी कहाँ पर है? तो यह गोदावरी पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तांबा के क्षेत्र और राज्य अलग-अलग दिए हैं। देखिए खेतड़ी माइंस राजस्थान, ये पीएससी में पूछा गया है। खेतड़ी माइंस कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में स्थित है, तांबा निकालते हैं यहाँ से। चंद्रपुर कहाँ पर स्थित है? तो यह महाराष्ट्र पर स्थित है। ठीक है, हासन कहाँ पर स्थित है? तो यह कर्नाटक पर स्थित है। और खम्मान स्थित है आंध्र प्रदेश में। तो सही उत्तर इसका क्या होगा? ए का एक, ए का एक। देखिए बाकी और देखने की जरूरत नहीं, सत्रह का ए। ठीक है, सही उत्तर हो गया। देखिए बी का फोर। चलिए, कोयला उत्पादक क्षेत्र और कोयला खदान, दामोदर घाटी, सोन घाटी, गोदावरी घाटी, महाघाटी, और ये कोयला खदान क्षेत्र है। तो देखिए दामोदर तो बराकर घाटी, बराकर नामक एक नदी भी है जो कि दामोदर की एक सहायक नदी है जिसमें तिलैया बांध बनाया गया है। ठीक है, चलिए सोन मध्य प्रदेश उमरिया नामक स्थान पर कोयला मिलता है जो कि सोन घाटी पर स्थित है। ठीक है, महानदी तलचर उड़ीसा पर, और गोदावरी हो गया फिर सिंगरेनी। ठीक है, तो ए का टू, बी का थ्री, सी का फोर और डी का वन तलचर। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए। तो इतने ही क्वेश्चन इस वीडियो में हम डील करेंगे। ये अंतिम वीडियो था। मैंने कोशिश की है कि इंपॉर्टेंट एरिया को मैं कवर करूं और क्वेश्चन के माध्यम से जितने टॉपिक का रिवाइज करा सकूं, ये भी मैंने कोशिश की है। फिर भी कई पार्ट ऐसे छूट गए होंगे, मैं बिल्कुल इस बात से सहमत हूं, लेकिन सारी चीज़ों को, सारे टॉपिक को एमसीक्यू के माध्यम से रिवाइज कराना भी थोड़ा सा मुश्किल है, इसलिए लाइव क्रैश कोर्स हमने आप लोगों के लिए लाया था ताकि आप उससे, उस लाइव क्रैश कोर्स के माध्यम से अपने पढ़ाई को एक अच्छी दिशा और गति प्रदान कर सकें। तो चलिए इन्हीं शब्दों के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छा परफॉर्म करेंगे अपने एग्जाम में। All the best, till then take care, good bye and thank you.